नमस्कार दोफ्तूं, आज हम आपके लिए नया विश्य लेके आए हैं, जिसका शीर्षक है सनातन धर्म, जीवन का शास्वत मार्क परीचे सनातन धर्म जिसे एकसर हेंदू धर्म कहा जाता है, दुनिया के सबसे पुराने और सबसे विविद धर्मों में से एक है बारतिय ओप माधियुप में नहीत यह सिर्फ एक धर्म नहीं है, बल्कि जीवन का एक तरीका है जो विश्वासों, रथाओं और दर्शन की एक समरद संक्राफ को समाहित करता है इस ब्लॉग कोस्ट में हम सनातन धर्म के सार, इसके मूल सिधानतों और व्यक्तियों और दुनिया पर इसके गहरे प्रवाव का पता लगाएंगा उत्पत्ती और अर्थ शब्द सनातन धर्म का अनुवाद सनातन सत्य या सनातन मार्क के रूप में किया जा सकता है यह इस विश्वास को दर्साता है कि इस प्राचीन परंपरा के सिध्धान्त और मूल कालातित हैं और समय और रिस्तान की सीमाओं से परे हैं कई अन्य धर्मों के विपरीत सनातन धर्म का कोई एक संस्थापक या सिध्धान्तों का एक विशिष्ट समो नहीं है इसके बजाए यह एक विविद और समावेशी परंपरा है जिसमें कई धर्म गरंत, अनुष्ठान और रिचार धाराएं हैं मूल सिध्धान्त सनातन धर्म मौलिक सिध्धान्तों की नीव पर बना है जो इसके अनुयाईयों के जीवन का मार्क दर्शन करता है धर्म, करतव्य और धर्मिक्ता धर्म नैतिक और नैतिक सहीता है जो किसी के करतव्यों, जिम्मेदारियों और कार्यों को नियंतरित करती है यह अपनी जिम्मेदारियों के साथ सामंजस से बना कर रहने और जीवन के सभी पहलिवों में दार्मिक्ता बनाए रखने पर जोड़ देता है कर्म, कार्रे और परिणाम कर्म का सिद्धान सिकाता है कि प्रते एक कार्रे के परिणाम होते हैं चाहें इस जीवन में या अगले जीवन में यह व्यक्षियों को सचेतनता और जिम्बेदारी के साथ खार करने के लिए प्रोचाहित करता है संसार पुनरजम का चक्कर सनातन धर्म, संसार की अवधारना, जन्म, ब्रत्यु और पुनरजर्म इस चक्र में विश्वास करता है यह चक्र तब तक जारी रहता है जब तक कोई व्यक्ति, आध्यात्मिक ज्ञान और मोक्ति, मोक्ष, प्राप्त नहीं कर लेता मोक्ष, मोक्ष अंदिम लक्षे है, जो संसार के चक्र से मुक्ति का प्रतिने दित्व करता है मोक्ष प्राप्त करना सर्वच आध्यात्मिक आकांशा है और मान जाता है कि इससे मारव पीड़ा का अंध होता है आत्मा सनातन धर्म सिखाता है कि प्रतेक जीवित प्राणी में एक शास्वत आत्मा या आत्मा है जो बहुतिक शरीर से अलग है आध्यात्मिक विकास के लिए आत्मा को समझना आवश्यक है प्रकर्ती के सम्मान, प्रकर्ती विवेत, विबिन देवताओं और आत्माओं के रूप में सनातन धर्म में अत्यदिक पूजनिय है यह श्रद्दा सवी जीवित प्राणियों और पर्यावनन तक फैली वही है आध्यात्मिक पत्स सनातन धर्म की विशाल चत्री के बीतर कई आध्यात्मिक मार्ग और दार्शिन के विद्याले हैं जिन में से प्रतेक आध्यात्मिक अनुगोती प्राप्त करने के लिए अदुदिय तरीके प्रदान करते हैं कुछ प्रमुक मार्गों में शामिल हैं बक्ति योग बक्ति का मार्ग व्यक्ति गद देवता के प्रती अटूट प्रेम और भक्ति पर क्रेंद्रित है जिससे आध्यात्मिक ज्ञान प्राप्त होता है कर्म योग यह मार्ग निस्वार्थ कर्म और सेवा पर जोर देता है जहां व्यक्ति अपने कर्मों के फल की आसकती के बिना कर्म करते हैं ज्ञान योग ज्ञान का मार्ग दार्शनिक जाज के माध्यम से आत्म प्राप्ति और वास्त्रक्ता की वास्तविक प्रकृति को समझने पर केंद्रित है। हट योग, यह शारिरिक आसन और व्यायाम का मार्ग है, जो आध्यात्मिक विकास के लिए शरीर और मन को शुद्ध करने के लिए बनाया गया है राजयोग इसे शाहिपत के रूप में भी जाना जाता है यह आध्यात्मिक जागरती प्रावत करने के लिए ध्यान, नेतिक सिद्धानतों और आत्म अनुशासन को जोड़ता है सांस्कृतिक और वैश्विक प्रभाव भारतीय संस्कृति, कला, वास्तू कला और दर्शन पर सनातन धर्म का गहरा प्रभाव रहा है इसका प्रभाव भारतीय ओपमादी उपों से कहीं अधिक तक फैला हुआ है क्योंकि इसने आध्यात्मिक्ता, योग, ध्यान और सचेतन प्रताओं की वैश्विक समझ को प्रेरित और योगदान किया दिया है निशकर्श सनातन धर्म, दुनिया की सबसे पुरानी जीवित परंपरा के रूप में आध्यात्मिक विकाज और समझ चाहने वाले अंगेनत व्यक्तियों के लिए प्रेड़ना और मार्ग दर्शन पर स्रोथ बना हुआ है कालातीत सिद्धांतों पर आधारित इसकी माननेताओं और प्रताओं की सम्रद टेपरिस्ट्री हमें अपने दूसरों और प्राकरतिक दुनिया के साथ सद्धाव वे रहने के महत्व की याद दिलाती है सनातन धन प्राचिन ग्यान की इस्थाई शक्ति और सत्ते और ग्यान की शास्वत भोज के प्रमाड के रूप में कार रिकरता है धन्यवाद